नमस्कार सभी अभिभावकों को, और सबसे पहले आप सभी अभिभावकों को बहुत बहुत बधाई जिन बच्चों ने मैट्रिक्स का स्टेज फर्स्ट एग्ज़ाम जो था वो क्वालिफाइड किया है। और जो बच्चे इसके अंदर क्वालिफाइड नहीं कर पाए हैं तो उन्हें भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जनवरी के अंदर अपने को एक और मौका मिलेगा, इस बार थोड़ी सी और तैयारी अच्छे से करेंगे। दूसरी बात यहाँ इम्पोर्टेंट ये होती है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि अपने को पता नहीं होती हैं और जो अपना एरिया है उस हिसाब से भी वो चीज़ें अपने तक पहुँच नहीं पाती हैं। कुछ एडवांस चीज़ें हैं और उन एडवांस चीज़ों को हमें ध्यान में रखना होता है। पिछले दो महीनों से जिस प्रकार से हमने बच्चों को मोटिवेट किया, टारगेट बैच उनके लिए तैयार किया, टारगेट बैच के हिसाब से उनके क्वेश्चंस हमने करवाए, वो काफ़ी सराहनीय काम रहा हमारी तरफ से। और उससे हमें ये चीज़ भी पता चली कि बाहर के जो एग्ज़ाम्स होते हैं, ओलंपियाड जो एग्ज़ाम होते हैं, स्कॉलरशिप जो देती हैं, वो किस हिसाब से पैटर्न को तैयार करते हैं और आपको किस हिसाब से तैयारी करनी होती है। तो हमने बच्चों को एक ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करके दिया कि बेटा आपके एग्ज़ाम इस तारीख को होना है और अपने पास में तकरीबन 45 या 50 डेज़ हैं। इन 50 डेज़ के अंदर अपने को इस हिसाब से तैयारी करनी है कि हम इसको क्लियर कर पाएँ। हालांकि कुछ बच्चों ने इसके अंदर जो है क्वेश्चंस भी किए थे कि भाई सर ये क्लियर नहीं होगा तो क्या होगा। तो मैंने उनको एक ही बात बताई थी कि आप लोग जिस हिसाब से तैयारी कर रहे हैं वो डिफरेंट है, वो एज ए स्कूल पर्पज़ के हिसाब से है। एक टारगेट बनाकर जो तैयारी हम करते हैं वो काफ़ी डिफरेंट होती है हमारे लिए, क्योंकि जो क्वेश्चंस आते हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं और उन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस के अंदर ऐसे क्वेश्चंस भी हमें मिलते हैं जो कि तीन या हो सकता है चारों जो ऑप्शन आए हुए हैं वो थोड़ा सा चेंजमेंट मिलेगा, बाकी सारी चीज़ें सेम। तो वहाँ से अपने को ऐसा आंसर चॉइस करना कि वह राइट है, ये काफ़ी डिफिकल्ट होता है। दूसरी बात इसके बाद ये होती है कि मैथ, साइंस, रीजनिंग, इंग्लिश जो मेन सब्जेक्ट होते हैं ये कंपटीशन एग्ज़ाम के अंदर आते हैं और बच्चे अगर स्टार्टिंग से ये चीज़ें एक्सेप्ट करने लग जाएं, गेन करने लग जाएं, उनको टीचर सिखाने लग जाएं, तो बच्चा अपने एरिया का भी नीट, जेई एग्ज़ाम जो है वो क्रैक कर सकता है।
लेकिन कुछ चीज़ें क्या होती हैं, अवेयर नहीं करते, ना तो पेरेंट्स अवेयर करते उस चीज़ का और न ही दूसरे स्कूल्स के अंदर ये चीज़ें बताई जाती हैं। मैं आपको एक बात बताता हूँ कि आप अपने बच्चों से ये तक पूछ लीजिएगा कि हमारे स्कूल से कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था और दूसरी स्कूल के बच्चे ने कितने एग्ज़ाम दिए। अपनी स्कूल से तकरीबन थर्टी फाइव प्लस बच्चे हम लेके गए थे और बाकी जो स्कूल्स हैं अपने आसपास में बहुत से स्कूल हैं, लेकिन वहाँ से कोई बच्चे नहीं आए। एक बच्चा या दो बच्चे, वो भी जिसको किसी दूसरे के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन मिली कि भाई ये एग्ज़ाम आप दे सकते हैं, बस इतना ही। यहाँ मोटिवेट करते हैं बच्चों को कि आप लोग इसके अंदर पार्टिसिपेट कीजिए, आपको पता चलेगा कि हम कैसे फाइट कर सकते हैं बाहर। और 98% चांसेस होते हैं जब बच्चा इस तरह से तैयारी करता है और उसको पता होता है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे, चैप्टर के अंदर से ये क्वेश्चन इस हिसाब से निकाले जाते हैं, तो काफ़ी मोटिवेटेड होते हैं बच्चे। आप बच्चों से पूछ के देखिए, जब हम उनको क्वेश्चंस करवाते थे बोर्ड के ऊपर, टॉपिक पढ़ाने के बाद उनसे ऑब्जेक्टिव टाइप जो क्वेश्चन बनते थे वो एक टॉपिक से पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन हम जब उनको करवाते थे तो उनको कैसा लगता था। एक टॉपिक के अंदर हम डेढ़ घंटा लगा रहे हैं और वही चीज़ हम डेढ़ घंटे के आधे घंटे के अंदर चैप्टर के टॉपिक पढ़ लेते हैं और चैप्टर ख़त्म कर देते within three four three to four days. लेकिन यहाँ जो हमने बच्चों को तैयार किया है एक नींव के हिसाब से तैयार किया है। आने वाले समय में जो मेरा जो टारगेट रहेगा वो बेसिकली क्लास फोर्थ से लेके और क्लास एट्थ नाइन्थ तक इसी चीज़ के ऊपर फोकस रहेगा ज़्यादा। और मैं भी उम्मीद करता हूँ कि पेरेंट्स भी इस चीज़ को समझेंगे। मैं गलत करके राज़ी नहीं हूँ किसी के साथ भी। आप लोग भी मेरी थोड़ी सी सपोर्ट करेंगे कि हाँ भाई ये चीज़ कर रहे हैं, हमारा एग्ज़ाम भी क्लियर हुआ है और आगे भी ये चीज़ चाहते हैं। हम भी चाहते हैं हमारा नाम हो, बच्चों का नाम हो, पेरेंट्स का नाम हो, हम भी चाहते हैं। लेकिन उसके अंदर आपको सबसे ज़्यादा सहयोग करना पड़ेगा हमारा। मैं किसी बच्चे को ये नहीं चाहता कि पीछे छोड़ के आगे चले जाएं दूसरे बच्चे, नहीं, मैं उनको साथ लेकर चल रहा हूँ, इस हिसाब से साथ लेकर चल रहा हूँ कि आने वाले समय के अंदर वो एक ऐसी नींव बनाएं, एक ऐसा टारगेट अचीव कर लें ताकि हमें याद करें कि हाँ भाई सर ने हमें ये पाथ बताया था, इस हिसाब से हमने ये चीज़ें अचीव की हैं। जब हम क्लास टेंथ के से पास आउट करके इलेवेंथ में जाते हैं तब बहुत बड़ी डिफ़िकल्टीज होती है कि हम कोई एग्ज़ाम फाइट करें। लेकिन वही चीज़ अगर अपने को क्लास फोर्थ से पता चलने लग जाए कि भाई ये एग्ज़ाम हमें क्लियर करना है, इस हिसाब से क्लियर करना है, ये अपना विज़न होगा, ये स्टडी मटेरियल होगा, तो टारगेट अचीव करने का जो मज़ा है वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। तो हमारा जो नया टारगेट रहेगा वो यही रहेगा कि क्लास फोर्थ से लेके क्लास नाइन तक ऐसे सब्जेक्ट्स के ऊपर सबसे ज़्यादा फोकस किया जाएगा कि ओलंपियाड एग्ज़ाम के अंदर आते हैं। अभी तो ये शुरुआत है, ये तो एक शुरुआत है, छोटी सी शुरुआत है। और मैं तो बहुत ज़्यादा मतलब इस चीज़ से खुश हूँ कि हमारे स्कूल के बच्चों ने, नौ बच्चों ने एग्ज़ाम क्वालिफाइड किया है। और होना भी चाहिए। जब लोग आपको गिराने में लगे होते हैं और आप अलग तरीके से नई चीज़ बिल्ड अप करने की कोशिश करते हैं तो आपका विज़न जो होता है वो काफ़ी बढ़िया होता है। लोग गिराने के लिए भी आएंगे क्योंकि उनको पता है कि ये जो चीज़ कर रहा है वो इस हिसाब से कर रहा है, ये इसका विज़न जो है वो इस हिसाब से है। ये आप सभी के सामने जो वीडियो बना रहा हूँ ना, इसलिए बना रहा हूँ। मैंने टारगेट कर रखा है ओनली फिफ्टी स्टूडेंट्स, और वो फिफ्टी स्टूडेंट्स को टारगेट किया है तो आपको वो रिज़ल्ट आने वाले बारह महीने में दिखने को मिलेगा। हम चाहते हैं कि भाई अपने को दो दिन में रिज़ल्ट मिल जाए, ऐसा कुछ नहीं होता। आज एक एग्जांपल देता हूँ उसेन बोल्ट का। नौ सेकंड के अंदर उसने सौ मीटर रेस क्लियर कर दी थी। तो लोगों ने उनका नौ सेकंड का जो है वहीं से जज किया कि भाई ये बहुत ख़तरनाक मेहनत करता होगा, बहुत ज़्यादा मेहनत करता है। तो उसेन बोल्ट ने बताया कि इसके पीछे मैंने छः साल लगाए हैं और लोगों को दो महीने में सफलता नहीं मिलती तो वो रास्ता बदल देते हैं। ये गलत चीज़ है। तो आप सभी अभिभावकों से और बच्चों से उम्मीद करता हूँ कि मैं जो टारगेट लेके आया हूँ बच्चों के लिए, उसके अंदर आप लोग मेरा सहयोग करेंगे और हम जो क्लास को बढ़ाने की उम्मीद कर रहे हैं, क्लास मतलब कि टाइमिंग जो है वो तकरीबन साढ़े पाँच पाँच बजे तक का, सुबह नौ से लेके पाँच बजे तक का। और उसके बाद लाइव क्लास के लिए हम जो कोशिश करेंगे कि भाई आप घर पे जाने के बाद भी लाइव क्लासेस लें। और दूसरा टारगेट ये रहेगा कि पेरेंट्स अगर ये चाहें कि भाई हमारा बच्चा जो है वो आपके पास ही रहे और शाम को भी वो अच्छे से पढ़ सके, तो अगर आपका सहयोग रहा तो हम उनको बहुत बड़े टारगेट अचीव करवाएंगे। धन्यवाद। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नई थॉट के साथ, एक नई टारगेट के साथ में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वीडियो को देखें, कंप्लीट वीडियो को देखें।